इस वीडियो में हम 26 August 2022 को जितने शिफ्ट हुए हैं, मतलब तीन शिफ्ट हुए हैं, उन तीनों शिफ्ट में मैथ के जो क्वेश्चन पूछे गए थे उन क्वेश्चन को सॉल्व करना सीखेंगे और उन क्वेश्चन का शॉर्ट ट्रिक भी सीखेंगे, जिससे आपको ये आइडिया हो जाएगा कि किस किस चैप्टर से कैसे कैसे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन के ऑल पे क्लिक कर ले, ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। ये हमारा पहला क्वेश्चन है, 18 से लेकर 32 तक के बीच सभी अभाज्य संख्याओं का योग क्या होगा। किस संख्या के बारे में बोला गया है? अभाज्य संख्या। तो यहाँ पे 18 से लेकर 32 तक कितनी संख्याएं होंगी? 19 होगा, 23 होगा, 29 होगा और 31 होगा। यहाँ पे ये चार संख्याएं होंगी। बोला गया है कि इन चारों संख्याओं का योग कितना है, तो इन चारों संख्याओं को अगर आप जोड़ेंगे तो आपको मिलेगा 102। ये हो जाएगा हमारा फाइनल आंसर। इन सभी संख्याओं का योग हमसे पूछा गया था। नंबर्स थोड़े अलग हो सकते हैं, पर यहाँ पे क्वेश्चन का टाइप बिल्कुल वही है। एग्जाम देकर आए गए स्टूडेंट से ये क्वेश्चन मिला है। तो अब हम बनाते हैं एक अगला प्रश्न। अगला क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन में बोला गया है कि 10% वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर पर दो वर्षों में मूलधन तीस हजार का मिश्रधन क्या होगा। यहाँ पे मूलधन मतलब प्रिंसिपल दिया गया है तीस हजार रुपया और यहाँ पे रेट दिया गया है दस प्रतिशत का, टाइम दिया गया है दो वर्ष। बोला गया है कि मिश्र धन क्या होगा, तो अमाउंट का फॉर्मूला क्या होता है? अमाउंट का फॉर्मूला होता है P into one plus R बटा में हंड्रेड और यहाँ पे होता है एन, यहाँ पे हम लिखते हैं टाइम। तो हमारे पास प्रिंसिपल क्या है? तीस हज़ार है, तो यहाँ पे हम लिखेंगे तीस हज़ार गुना वन प्लस रेट कितना है? रेट है दस प्रतिशत का, तो यहाँ पे लिखेंगे दस बटा में हंड्रेड और यहाँ पे होगा दो वर्ष। दो वर्ष का हमें निकालना है तो यहाँ पे हम लिखेंगे दो। यहाँ पे जीरो और जीरो कट जाएगा तो यहाँ पे हमें कितना मिलेगा? तीस हज़ार गुना दस से कम दस और एक जोड़ेंगे तो ग्यारह बटा में दस होगा। ये हम दो बार लिखेंगे क्योंकि यहाँ पे दो वर्ष का टाइम है। यहाँ पे दोनों जीरो, इन दोनों जीरो को काट देगा। यहाँ पे ग्यारह को ग्यारह में गुना करेंगे तो हमें मिलेगा एक सौ इक्कीस। इसे गुना करना है हमें तीन सौ में। तीन का गुना अगर हम एक सौ इक्कीस में करेंगे तो हमें यहाँ पे मिलेगा तीन सौ तिरसठ और ये डबल जीरो हम यहाँ पे लगा देंगे, मतलब छत्तीस हज़ार तीन सौ हो जाएगा मिश्र धन। ये हो जाएगा हमारा फाइनल आंसर। तो अब हम बनाते हैं एक अगला प्रश्न। अगला क्वेश्चन पूछा गया था कि एक बेलन का वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल क्या होगा यदि आधार की त्रिज्या सात सेंटीमीटर तथा आयतन सोलह सौ चौरानवे हो तो। यहाँ पे हम क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे, यहाँ पे क्या दिया गया है, हमें निकालना है यहाँ पे वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल। यहाँ पे हमें निकालना है वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल निकालना है हमें। तो वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल का फॉर्मूला क्या होता है, इसका फॉर्मूला होता है टू पाई आर और एच। यहाँ पे आर का वैल्यू हमें मालूम है सात सेंटीमीटर, पर हमें यहाँ पे हाइट निकालना पड़ेगा। तो हाइट हम कैसे निकालेंगे, यहाँ पे आयतन दिया गया है, आयतन का फॉर्मूला होता है पाई आर स्क्वायर एच। इसके बराबर हम सोलह सौ चौरानवे को लिख सकते हैं। पाई का वैल्यू होता है बाईस बटा में सात गुना आर का स्क्वायर मतलब सात गुना सात, और यहाँ पे होगा एच इक्वल टू सोलह सौ चौरानवे। यहाँ पे सात सात कट जाएगा। यहाँ पे एच का मान क्या होगा, सोलह सौ चौरानवे बटा में बाईस गुना सात हम लिख देंगे नीचे। सात से अगर कटाएंगे तो दो सौ बयालीस बार में ये कट जाएगा और बाईस से ग्यारह बार में दो सौ बयालीस कट जाएगा। तो यहाँ पे हमें एच का मान मतलब हाइट मिल जाएगा ग्यारह सेंटीमीटर। हमें निकालना क्या है, वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल। वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल होता है टू पाई आर एच। तो यहाँ पे लिखेंगे दो गुना बाईस बटा में सात गुना आर है हमारे पास सात सेंटीमीटर गुना और हाइट है ग्यारह। तो यहाँ पे सात सात कट जाएगा। बाईस का गुना दो में करेंगे तो चौवालीस गुना ग्यारह, अगर चौवालीस को ग्यारह से गुना करेंगे तो हमें यहाँ पे मिल जाएगा चार सौ चौरासी। ये हो जाएगा वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल, ये हो जाएगा हमारा फाइनल आंसर। तो इस तरह के क्वेश्चन अभी Railway Group D में पूछे जा रहे हैं। तो अब हम बनाते हैं एक अगला प्रश्न। अगला क्वेश्चन पूछा गया था कि किसी वस्तु का विक्रय मूल्य दो गुना कर देने पर लाभ तीन गुना हो जाता है, तो क्रय मूल्य तथा विक्रय मूल्य का अनुपात क्या होगा। यहाँ पे बोला गया है कि किसी वस्तु का विक्रय मूल्य मतलब सेलिंग प्राइस अगर हम दो गुना कर देते हैं तो लाभ जो है वो तीन गुना हो जाता है। तो लाभ कब होता है, जब हम सेलिंग प्राइस से कॉस्ट प्राइस को माइनस करेंगे तो हमें यहाँ पे लाभ मिलेगा। लाभ होता क्या है, सेलिंग प्राइस से कॉस्ट प्राइस को माइनस करने पे हमें लाभ मिलता है और लाभ यहाँ पे बोला गया है कि तीन गुना हो जाता है। तो सेलिंग प्राइस अगर हम दो गुना कर दे तो हमें लाभ कितना होता है, तीन गुना होता है। मतलब यहाँ पे हमने क्या लिखा, सेलिंग प्राइस को अगर दो गुना कर दे उससे हम कॉस्ट प्राइस को माइनस करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, तीन गुना लाभ मिलेगा। तो तीन गुना selling price minus cost price, ऐसे हम इसे सजा लेंगे। अगर हम इसे सॉल्व करेंगे तो हमें यहाँ पे मिलेगा two S P minus C P equal to three S P minus three C P. तो यहाँ पे हो जाएगा two S P minus three S P equal to minus three C P, ये माइनस में है तो यहाँ पे प्लस में हो जाएगा सी पी। अगर इसे हम सॉल्व करेंगे तो हमें यहाँ पे क्या मिलेगा, तीन से दो को माइनस करेंगे तो हमें यहाँ पे मिलेगा minus S P equal to यहाँ पे मिलेगा minus two C P, minus minus cut जाएगा। हमसे पूछा गया है कि कॉस्ट प्राइस मतलब क्रय मूल्य तथा विक्रय मूल्य का अनुपात, हमसे कॉस्ट प्राइस और सेलिंग प्राइस का अनुपात पूछा गया तो हम लिखेंगे सी पी बटा में एस पी इक्वल टू, हम इसे क्या लिख सकते हैं, एक बटा में दो लिख सकते हैं। क्रॉस गुना करने पे आपको one S P equal to two C P मिल जाएगा। तो हमारा अनुपात क्या होगा, कॉस्ट प्राइस अनुपात सेलिंग प्राइस क्या हो जाएगा, एक अनुपात दो, ये हो जाएगा हमारा फाइनल आंसर। तो इस तरह के क्वेश्चन अभी पूछे जा रहे हैं। अब हम बनाते हैं एक अगला प्रश्न। अगला क्वेश्चन में क्या दिया गया है, अगला क्वेश्चन पूछा गया था कि ए अनुपात बी अनुपात सी अनुपात डी का मान यहाँ पे दिया गया था कितना, पाँच अनुपात चार अनुपात सात अनुपात नौ, और बोला गया था कि यदि सी और डी का अंतर 600 हो, मतलब इन दोनों का अंतर अगर 600 हो तो डी का मान क्या होगा, इस क्वेश्चन में ऐसे पूछा गया था। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, सात अनुपात नौ दिया गया है तो इसका डिफरेंस हम निकाल लेंगे, नौ माइनस सात इक्वल टू छः सौ। तो यहाँ पे हमें क्या मिलेगा, यहाँ पे दो का मान क्या मिलेगा छः सौ, एक का मान क्या मिलेगा छः सौ बटा में दो, एक का मान हमें मिलेगा छः सौ बटा में दो मतलब तीन सौ, एक का मान तीन सौ है। हमसे पूछा है डी का मान, डी का मान कितना है नौ है, तो नौ का गुना हम तीन सौ में कर देंगे, हमें यहाँ पे मिल जाएगा सत्ताईस सौ, ये हो जाएगा हमारा फाइनल आंसर। तो इस तरह के क्वेश्चन रेशियो एंड प्रोपोर्शन अनुपात तथा समानुपात से पूछे गए हैं। अब हम बनाते हैं एक अगला प्रश्न। अगला क्वेश्चन पूछा गया था कि कोई वस्तु जिसका अंकित मूल्य एक हजार रुपया है, यहाँ पे अंकित मूल्य दिया गया था कितना, एक हजार रुपया, और बोला गया है कि जिसपे पहला छूट फर्स्ट डिस्काउंट दिया जाता है बीस प्रतिशत का, बोला गया है कि दूसरा छूट कितने प्रतिशत का दिया जाए, सेकंड वाला जो डिस्काउंट है वो कितना प्रतिशत का दिया जाए कि वस्तु का विक्रय मूल्य मतलब सेलिंग प्राइस छः सौ रुपया हो। तो यहाँ पे हम क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे, यहाँ पे अंकित मूल्य एक हज़ार रुपया है, इसे हम ऐसे लिखेंगे, बीस परसेंट का पहला डिस्काउंट है तो एक सौ में से बीस माइनस करेंगे तो अस्सी बटा में हंड्रेड लिखेंगे, गुना दूसरा छूट हमने मान लिया एक्स प्रतिशत, तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं एक सौ माइनस एक्स बटा में हंड्रेड इक्वल टू कितना हो जाएगा, छः सौ रुपया का सेलिंग प्राइस हो जाएगा। यहाँ पे हम क्या करेंगे, दोनों जीरो यहाँ पे कटा देंगे, उसके बाद यहाँ पे एक जीरो यहाँ पे एक जीरो, इन दोनों जीरो से कटा देंगे, हमें यहाँ पे मिल जाएगा आठ सौ minus eight x equal to छः सौ। तो माइनस एट एक्स का मान कितना होगा, छः सौ माइनस आठ सौ, यहाँ पे minus eight x equal to यहाँ पे माइनस दो सौ, माइनस माइनस कट जाएगा। यहाँ पे एक्स का मान क्या होगा, दो सौ को भाग देंगे हम आठ से, यहाँ पे आठ दूनी सोलह, यहाँ पे बचेगा चालीस, आठ पचे चालीस, पच्चीस प्रतिशत हो जाएगा फाइनल आंसर। मतलब दूसरा डिस्काउंट जो है अगर पच्चीस प्रतिशत दिया जाए तो सेलिंग प्राइस छः सौ रुपया हो जाएगा। तो इस तरह के क्वेश्चन अभी पूछे जा रहे हैं। अब हम बनाते हैं एक अगला प्रश्न।
अगला क्वेश्चन पूछा गया था कि जीरो दशमलव पच्चीस और जीरो दशमलव चौंसठ का मध्यानुपाती ज्ञात करें। यहाँ पे मध्यानुपाती का रूल क्या होता है, दोनों रेशियो को आपस में गुना करके उसके ऊपर हम रूट लगा देंगे। तो यहाँ पे दशमलव पच्चीस है तो इसे हम क्या लिख सकते हैं, पच्चीस बटा में एक सौ गुना इसे हम क्या लिख सकते हैं, चौंसठ बटा में एक सौ, इसके ऊपर लगा देंगे रूट। तो पच्चीस का रूट क्या होता है, पाँच बटा में एक सौ का रूट क्या होगा, दस गुना चौंसठ का रूट क्या होगा, आठ बटा में एक सौ का रूट होगा दस। तो यहाँ पे हमें क्या मिल जाएगा, चालीस बटा में एक सौ। इसे सॉल्व करेंगे तो हमें यहाँ पे मिल जाएगा जीरो दशमलव चार। ये हो जाएगा मध्यानुपाती, ये हो जाएगा हमारा फाइनल आंसर। तो इस तरह के क्वेश्चन अभी पूछे जा रहे हैं। अब हम बनाते हैं एक अगला प्रश्न। अगला क्वेश्चन पूछा गया था कि एक अर्धवृत्त की त्रिज्या चौदह सेंटीमीटर हो तो उस अर्धवृत्त का परिमाप मतलब पैरीमीटर ज्ञात करें। तो यहाँ पे अर्धवृत्त दिया गया है, अर्धवृत्त का आर का मान मतलब रेडियस का मान, त्रिज्या का मान यहाँ पे चौदह सेंटीमीटर दिया गया है। इस अर्धवृत्त का परिमाप मतलब हमें पैरीमीटर निकालना है। तो यहाँ पे पैरीमीटर का फॉर्मूला होता है pi r plus two r, आप ऐसे निकाल सकते हैं या फिर छत्तीस बटा में सात गुना आर करके डायरेक्ट निकाल सकते हैं। अगर हम ये करेंगे मतलब बाईस बटा में सात गुना आर का मान है चौदह प्लस चौदह गुना दो, तो यहाँ पे हमें क्या मिलेगा, सात दूनी चौदह, यहाँ पे मिलेगा चौवालीस प्लस चौदह दूनी अट्ठाईस। चौवालीस और अट्ठाईस को हम प्लस करेंगे तो हमें यहाँ पे मिल जाएगा बहत्तर सेंटीमीटर। अगर इसी को हम इस फॉर्मूले से निकालेंगे, छत्तीस बटा में सात गुना चौदह, सात से चौदह दो बार में कट जाएगा, छत्तीस दूनी होता है बहत्तर, बहत्तर सेंटीमीटर हो जाएगा परिमाप, ये हो जाएगा हमारा फाइनल आंसर। तो इस तरह के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। अब हम बनाते हैं एक अगला प्रश्न। अगला क्वेश्चन पूछा गया था कि यदि ए और बी मिलकर किसी काम को दस दिन में करते हैं, बी और सी बारह दिन में करते हैं और सी और ए पंद्रह दिन में करते हैं, तो तीनों मिलकर उस काम को कितने दिन में पूरा कर लेंगे। यहाँ पे दिया गया है ए प्लस बी का मान दस दिन में करते हैं, बी प्लस सी जो है वो बारह दिन में करते हैं, सी प्लस ए जो है वो पंद्रह दिन में करते हैं। यहाँ पे हम क्या करेंगे, टाइम एंड वर्क में हमने बताया था कि हम क्या करेंगे, इन तीनों नंबर का लेंगे एलसीएम। एलसीएम हमें कितना मिलेगा, यहाँ पे हमें मिलेगा साठ। पंद्रह से अगर साठ को डिवाइड करेंगे तो चार बार में कटेगा, साठ को अगर बारह से डिवाइड करेंगे तो पाँच बार में कटेगा, साठ को अगर दस से डिवाइड करेंगे तो छः बार में कटेगा। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि दो बार ए है, दो बार बी है और दो बार सी है। तो यहाँ पे हमें किसका मान मिलेगा, टू A plus B plus C का मान मिलेगा कितना, छः चार दस पाँच पंद्रह, ये पंद्रह हो जाएगा। वर्क इफिशियंसी दो गुना A plus B plus C का कार्य क्षमता हो जाएगा पंद्रह, तो A plus B plus C का कार्य क्षमता कितना होगा, पंद्रह बटा में दो। टोटल काम कितना है, साठ है। साठ काम को अगर तीनों मिलके करेंगे तो क्या करेंगे, इससे हम डिवाइड कर देंगे इसे, ये उल्टा हो जाएगा, दो बटा में पंद्रह हो जाएगा। पंद्रह से साठ चार बार में कट जाएगा, चार गुना दो होता है आठ, मतलब ये तीनों मिलके आठ दिन में काम को पूरा कर लेंगे। ये हो जाएगा हमारा फाइनल आंसर। अभी तक हमें इतना ही क्वेश्चन मिला है ये तीनों शिफ्ट से। आप इस तरह के क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ के जा सकते हैं कि इस टाइप के क्वेश्चन अभी एग्जाम में पूछे जा रहे हैं।